तो चलिए फ्रेंड्स, आज से फिर मैं आपके लिए 20 क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो कि आपके इलेक्ट्रिकल ब्रांच फोर्थ सेमेस्टर के हैं। और इलेक्ट्रिकल ब्रांच में आपका एक सब्जेक्ट है जिसे हम TDEP बोलते हैं। क्या बोलते हैं? TDEP बोलते हैं, जिसके मैं 20 क्वेश्चन आपके लिए लेके आया हूँ। और ये 20 क्वेश्चन आपके जब ऑनलाइन पैटर्न पे आपका एग्जाम कराया जाएगा तो उसमें से किसी न किसी क्वेश्चन को आपको देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। अगर वीडियो पसंद आ जाए दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर कर अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि उन लोगों को भी इस वीडियो के बारे में जानकारी हो सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा है, पहला क्वेश्चन दिख रहा है स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में से कौन सा संचारण संचरण लाइनों का स्थिरांक है। संचरण लाइन कौन सी होती है? तो जो ट्रांसमिशन लाइन होती है उसे हम बोलते हैं संचरण लाइन, ठीक है। जो कि आप लोगों ने देखा होगा आपके गांव में जो बड़े-बड़े जो टावर्स लगे होते हैं खेतों के पीछे, खेतों के पीछे जो टावर लगे होते हैं, उस लाइन को हम बोलते हैं ट्रांसमिशन लाइन। तो ट्रांसमिशन लाइन में एक्चुअली में होता क्या है, इसमें आर, एल और सी, आर का मतलब रेजिस्टेंस, एल का मतलब इंडक्टेंस और सी का मतलब कैपेसिटेंस, ये तीनों चीज़ें कांस्टेंट होनी चाहिए। तो हमारा क्वेश्चन में आंसर कौन सा सही है? देखिए इसमें रेजिस्टेंस भी है, इंडक्टेंस भी है, कैपेसिटेंस भी है। उपयुक्त यानी कि इसका मतलब ये है ये तीनों चीज़ कांस्टेंट होनी चाहिए, मतलब उपयुक्त सभी। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। क्योंकि आर का मतलब रेजिस्टेंस कांस्टेंट होना चाहिए, जिससे कि वायर में कोई हानि ना हो। अगर रेजिस्टेंस घटेगा बढ़ेगा तो वायर में दिक्कत होगी, और ऐसे ही इंडक्टेंस में भी दिक्कत होगी, और कैपेसिटेंस में भी अगर घटेगा बढ़ेगा तो दिक्कत होगी, ठीक है। तो इसलिए हमारी सारी चीज़ें क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट, ठीक है। तो कांस्टेंट के लिए हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी। अगले क्वेश्चन।
तो दोस्तों जो हमारा क्वेश्चन है, हमारा क्वेश्चन है 310 किलोमीटर लाइन को हम माना जाता है, क्या माना जाता है दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है वो है लंबी लाइन, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को दिख रहा है 310 किलोमीटर, 310 किलोमीटर मतलब कितनी हम लाइन को कितना लंबा लेके जा रहे हैं, यानी 310 किलोमीटर, तो ये बहुत लंबी लाइन है, तो इसको हम बोलेंगे एक लंबी लाइन है। क्या है? एक लंबी लाइन है। मध्यम लाइन, एक छोटी लाइन, ये सभी कम डिस्टेंस के लिए अप्लाई की जाती हैं। कोई आपकी जो एक मध्यम लाइन है ये 200 के लगभग की जाती है, 200 किलोमीटर या उससे कम, ठीक है। और ये तो 300 किलोमीटर है, तो इसे हम क्या करते हैं, इसको हम जो 310 वाली है इसको हम एक लंबी लाइन में रखते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है ओपन सर्किट या हल्के लोड वाली लाइन क्या है? ओपन सर्किट या हल्के लोड वाली लाइन के प्राप्त छोर पर वोल्टेज में क्यू एफ वृद्धि क्या है? क्यू एफ वृद्धि की घटना को क्या कहा जाता है? तो ये जो ओपन सर्किट या हल्के लोड लाइन जो होती हैं उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम फेरेंटी प्रभाव कहते हैं। क्या कहते हैं? फेरेंटी प्रभाव। यानी कि ये जो घटना होती है वोल्टेज में क्यू एफ में वृद्धि होती है ना, क्यू एफ में वृद्धि यानी कि इसकी क्यू में और एफ में वृद्धि जो होती है उसे हम बोलते हैं फेरेंटी इफेक्ट। क्या बोलते हैं? फेरेंटी इफेक्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कि फोर्टीन क्वेश्चन है, जो कि हमारा फोर क्वेश्चन है, हमारा फोर क्वेश्चन है, लाइन इम्पीडेंस और शंट एडमिटेंस के अनुपात वर्गमूल कहलाता है। तो हमारा लाइन जो इम्पीडेंस होता है और शंट एडमिटेंस के अनुपात का जो वर्गमूल कहलाता है वो हमारा क्या कहलाता है, आप लोग इसमें राइट आंसर आप बता सकते हैं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा लाइन का सर्ज इम्पीडेंस। क्या? लाइन का सर्ज इम्पीडेंस, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? लाइन का सर्ज इम्पीडेंस। अगला क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये है, निम्नलिखित में से कौन एक स्थिर, क्या है, निम्नलिखित में से कौन एक स्थिर वोल्टेज संचरण प्रणाली का दोष है। यानी कि जो ट्रांसमिशन लाइन होती है उसमें हमारे एक क्या है, स्थिर वोल्टेज, स्थिर वोल्टेज यानी संचरण प्रणाली मतलब जो ट्रांसमिशन सिस्टम होता है ना उसके बारे में पूछ रहा है। और जो पूछ रहा है स्थिर वोल्टेज होते हैं तो वो किस प्रकार की एक दोष है ये, ये किस प्रकार के इसमें होता है तो बताना है। तो पहला ऑप्शन है सिस्टम के शॉर्ट सर्किट करंट में वृद्धि, दूसरा है लाइन टर्मिनल पर सभी भारों पर स्थिर वोल्टेज की उपलब्धता, और तीसरा है इसमें उच्च टर्मिनल अभिकारकों के संभावित उपयोग के कारण लाइन के लिए बेहतर सुरक्षा की संभावना, और फोर वाला इसका आंसर है इसका मध्यम और भारी भार के समय पावर फैक्टर में सुधार। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका पहला, सिस्टम के शॉर्ट सर्किट करंट में वृद्धि। अगर सिस्टम के शॉर्ट सर्किट में वृद्धि होती है तो वहाँ पे हमें स्थिर वोल्टेज प्रणाली जो है देखने को मिलती है, ठीक है, शॉर्ट सर्किट में वृद्धि। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है लो वोल्टेज केबल क्या है, लो वोल्टेज केबल का ऑपरेटिंग वोल्टेज का मान कितने किलो, कितने, कितने किलो वोल्ट तक होता है। यानी कि लो वोल्टेज केबल हमारी जो होती है, हमारे घरों में जो लो वोल्टेज केबल इस्तेमाल की जाती है तो वो कितने के बी तक के वोल्टेज पर मतलब जो है इस्तेमाल की जाती है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका वन पॉइंट वन के बी। क्या है? वन पॉइंट वन के बी। क्या आंसर है इसका? वन पॉइंट वन के बी। ये वन पॉइंट वन के बी की मान पर जो है ऑपरेट की जाती है, जो कि लो वोल्टेज केबल है। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूँ तो अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है हाई वोल्टेज केबल का ऑपरेटिंग वोल्टेज मान कितना होता है। लो के लिए हमने अभी बात किया तो वन पॉइंट वन के बी है ना, क्या है one point one point one K V अभी हमने बात किया था, ठीक है, हाई लो के लिए, ठीक है। अब हाई के लिए अगर हम बात करें तो, तो हाई वोल्टेज के लिए बात करूँ तो हाई वोल्टेज के लिए क्या है, हाई वोल्टेज के लिए कितना रखा गया है, तो ये है इलेवन के वी, यानी इलेवन के वी के लिए हाई वोल्टेज के लिए रखा गया है। हाई वोल्टेज जो आप केबल इस्तेमाल करते हैं उनमें जो ऑपरेटिंग वोल्टेज जो होता है, जिनमें जो वोल्टेज फ्लो होता है तो वो है ग्यारह के बी। हाई के लिए ग्यारह के बी होगा यानी कि ग्यारह हज़ार, और जो लो के लिए कितना होगा वन पॉइंट वन के बी यानी कि वन पॉइंट वन के बी। ये इसमें वन पॉइंट वन के बी है और यह है वन ओनली इलेवन के बी, ठीक है, यानी ग्यारह हज़ार और ये है आपकी ग्यारह सौ के लगभग, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे हम बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, सुपर टेंशन केबल का ऑपरेटर ऑपरेटिंग वोल्टेज का मान कितने के बी तक होता है? सुपर टेंशन जो केबल होती हैं <clears throat> तो उनके लिए पूछ रहा है। तो सुपर टेंशन केबल के लिए हम बात करें तो सुपर टेंशन जो केबल के लिए जो ऑपरेटिंग वोल्टेज का जो मान होता है तो वो होता है आपका कितना, वो होगा आपका तैंतीस के बी। कितना होगा? तैंतीस के बी। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, तैंतीस के बी हो जाएगा। अब हम अगले क्वेश्चन पर बात करें तो अगला क्वेश्चन है हमारा, एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल का ऑपरेटिंग वोल्टेज का मान कितने के बी होता है? क्या पूछा है? एक्स्ट्रा, एक बार क्वेश्चन को फिर से पढ़ दूँ। एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल के ऑपरेटिंग वोल्टेज का मान कितना होता है? किसका? एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल का ऑपरेटिंग मान जो कितना होता है, तो उसके लिए मैं बात करूँ एक्स्ट्रा के लिए तो ये होगा आपका छियासठ के बी। अभी हमने किसकी बात किया था? ये, ये हमने बात किया एक्स्ट्रा, किसके लिए बात किया है? ये हमने बात किया है एक्स्ट्रा केबल के लिए, एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल के लिए। और अभी इससे पहले हमने बात किया था हाई टेंशन के लिए, सुपर टेंशन के लिए। तो सुपर टेंशन में कितना है? सुपर टेंशन में यह है आपका तैंतीस और high, high extra high tension में कितना है? छियासठ के बी, ठीक है। अगले हमारा क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आता है, अगला क्वेश्चन कह रहा है भूमिगत केबल बिछाने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो भूमिगत जो यानी कि हम अंडरग्राउंड जो केबल बिछाते हैं वो उसमें हम किस किस चीज़ का जो है कौन कौन सा मेथड अपनाते हैं तो वो आपको देख सकते हैं। तो आपको देख डायरेक्ट लाइनिंग यानी कि डायरेक्ट लाइन बिछाते हैं, ठीक है, और ड्राइंग सिस्टम और ड्राइंग सिस्टम और ठोस प्रणाली, यानी कि हम जब केबल बिछाते हैं तो हमें ये तीनों चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। कि डायरेक्ट लाइनिंग बिछाते हैं, ऊपर से ड्रॉ इन सिस्टम ड्राइंग बनाते हैं किस प्रकार से हमें लाइन को लेके जाना है, और तीसरा है इसमें ठोस प्रणाली। ठोस, ठोस प्रणाली का मतलब ये है कि हम उनको खुली नहीं छोड़ते केबल्स को, वहाँ पे बंद करके हमें रखना पड़ता है केबलों को, ठीक है। तो इसमें से हमारा जो राइट आंसर है वो हमारा राइट आंसर क्या है, ये सभी, ठीक है। तो ये राइट आंसर हो जाएगा इसका, ये सभी, ठीक है। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा केबल्स में हीट उत्पन्न करने का स्रोत है? तो जो आपकी जो केबल्स होती हैं उनमें जो हीट जो उत्पन्न होती है वो किसके द्वारा होती है? तो आपके में हीट जो उत्पन्न होती है वो केबल इंसुलेशन में डायरेक्ट डाइलेक्ट्रिक लॉसेस के कारण भी होती है और कंडक्टर में लॉसेस के कारण भी होती है। कंडक्टर में जब लॉस आते हैं तो वो हीट प्रोड्यूस करता है। और तीसरा है इसमें धात्विक आवरण एवं आर्मोरिंग में नुकसान, ठीक है। तो इसके जो सभी जो इसके जो सभी जो हाँ, दे रखे हैं ऑप्शंस वो सभी सही हैं। तो इसका मतलब ये सभी जो है उसमें प्रभावित करते हैं केबल में हीट, ठीक है। आपकी जो केबल जो गर्म पड़ती है वो इन सभी कारकों के आधार पर गर्म पड़ती है। इंसुलेशन का ख़राब हो जाना और कंडक्टर में लॉसेस होना, यानी कंडक्टर में लॉसेस का मतलब ये है कि कंडक्टर में कभी करंट ज़्यादा फ्लो होना, तो इसकी वजह से वो हीट ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा। और धात्विक आवरण यानी कि उस पर कोई मेटलिक उस पर जो आवरण बन जाना, ठीक है, तो ये भी उसका एक प्रभाव है। तो अब अगल, अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस कारण, निम्नलिखित में से किस कारण से केबल को, केबलों को बहुत अधिक गर्म नहीं संचालित करना चाहिए? यानी जो हमारी केबल जो लाइन होती है उनको अत्यधिक हीट नहीं देनी चाहिए, जिससे वो ब्लास्ट भी हो सकती हैं, ठीक है। और क्या हो जाएगा वो, या फिर हीट का मतलब यह है कि आप किसी ऐसे टेम्परेचर पे, मतलब ऐसी जगह ना छोड़ें केबलों को, ऐसी जैसे ना लेके जाएँ जहाँ पर अत्यधिक हीट हो, जिससे होगा क्या कि जो केबल्स होती हैं आपकी उनका ऊपर का इंसुलेशन हट जाएगा और इंसुलेशन हटने के कारण क्या होगा, उनकी जो वायर हैं आपस में टच हो जाएँगे और टच होने से शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो हमारे ऑप्शन दे रखे हैं, तेल अपनी चिपचिपाहट खो सकता है और यह उच्च स्तर से बाहर निकलना शुरू कर देता है, तेल के विस्तार से शीत फट जाता है। और अगला है इसमें अनइक्वल एक्सपेंशन, एक्सपेंशन इंसुलेशन में वॉइड पैदा कर सकता है, जिससे आयनीकरण हो जा, हो, हो जाएगा। हमारा जो राइट आंसर है इसमें, हमारा राइट आंसर है ये सभी, ये सभी जो हैं उनमें प्रभावित करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लागत में सबसे सरल और सबसे कम है? यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन जो लाइन होती है हमारी डीसी, डीसी डिस्ट्रीब्यूशन लागत, डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लागत में सबसे सरल और सबसे कम है, क्या है? तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, आपका राइट आंसर है रेडियल सिस्टम। रेडियल सिस्टम आप लोगों को मैं बता दूँ, ये रेडियल सिस्टम होता है जो आपकी जो वायरिंग जाती है ना, ठीक है, तो वो आपको जो वायरिंग जाती है वो आपके घरों में जो पहुंचती है ना, वो डीसी के फॉर्म में अगर हम पहुंचाना चाहें तो उसे वो बहुत सरल पड़ता है, ठीक है, और सरल और सबसे कम भी लगता है, उसमें मटेरियल भी कम लगता है, और क्योंकि हमें दो वायर लेके जाने होते हैं ना, इसलिए। और हम अपने एसी के लिए लगभग तीन से तीन, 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 थ्री फेस और एक अर्थ को लेके जाना पड़ता है, तो फोर वायर हो जाते हैं, इससे इसकी कॉस्ट भी बढ़ जाती है, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, रेडियल, ठीक है। डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लागत में सबसे सरल और सबसे कम जो है वो रेडियल सिस्टम हमें पड़ता है, ठीक है, डीसी सिस्टम में। अगला हम बात करें, एक बूस्टर है, बूस्टर क्या है इसमें, तो बूस्टर की बात करें तो बूस्टर इसमें क्या है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है series wound generator. Series wound generator का मतलब क्या है, ये क्या करता है, ये इलेक्ट्रिसिटी को और अत्यधिक मात्रा में जो है क्या करता है, बढ़ाकर भेजता है। आप लोगों ने देखा होगा कि जनरेटर एक्चुअली में होता क्या है, जनरेटर जनरेट करता है क्या इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि पावर प्लांटों पे जन टरबाइंस लगी होती हैं, तो टरबाइंस जो घूमती है, टरबाइंस के जो इसकी रॉड होती है वो जनरेटर को घुमाती है, तो वहाँ पे हमें एक जनरेटर लगाना पड़ता है जिसे हम बोलते हैं सीरीज बाउंड जनरेटर। तो सीरीज बाउंड जनरेटर एक्चुअली मैं उसका डायग्राम में बता दूँ आप लोगों को, इस प्रकार का होगा। देखो ये है आपका Wound generator, wound generator का डायग्राम इस प्रकार होता है और सीरीज में आपको यहाँ पे एक वाइंडिंग इस प्रकार से होती है, यानी कि जो आपकी अंदर की जो वाइंडिंग होती है, किसकी, आर्मेचर की जो वाइंडिंग होती है और आपके किसकी, और आपके स्टेटर की जो वाइंडिंग होती है, ठीक है, स्टेटर की वाइंडिंग और रोटर की वाइंडिंग को सीरीज में कनेक्ट करके जो है उनमें उसमें करंट फ्लो कराया जाता है। तो उसमें होगा क्या, जनरेटर है तो जनरेटर तो एक्चुअली में उसके प्राइम मूवर से उसकी शाफ्ट को घुमाया जाएगा तो वो घूमेगा तो वो जनरेट करेगा। ऐसे ही अगर मोटर होती है सीरीज बाउंड जनरेटर तो इस प्रकार से इसमें करंट फ्लो कराया जाता है। तो ये जनरेटर है, सीरीज बाउंड जनरेटर का डायग्राम इस प्रकार होता है, आप लोगों ने देख लिया। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सीरीज बाउंड जनरेटर जो है एक बूस्टर की तरह कार्य करता है, ठीक है। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, परीक्षण और त्रुटि की एक विधि के अलावा क्या है, परीक्षण और त्रुटि की एक विधि के अलावा इंटर इंटरकनेक्टेड सिस्टम में नेटवर्क समस्याओं के समाधान के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि कार्यरत है? तो इसमें जो राइट आंसर होगा इसका, वो इसका राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी, क्योंकि आपके जो परीक्षण के लिए परीक्षण और त्रुटि की एक विधि जो होती है वो आपकी सर्कुलेशन करंट मेथड भी है। थेवेनिन प्रमेय आप लोगों ने पढ़ी होगी सेकेंड ईयर, फर्स्ट ईयर में, ये सेकंड सेमेस्टर में होती है, ठीक है। और ये धारा और धारा का सुपरपोजिशन भी आप लोगों ने पढ़ा होगा और किरचॉफ लॉ का सीधा एप्लीकेशन, तो ये सभी अप्लाई करते हैं किस पे, परीक्षण और त्रुटि की एक विधि के अलावा, ठीक है, इंटर कनेक्टेड सिस्टम में। तो अगले क्वेश्चन पे मैं बात करूँ तो निम्नलिखित में से कौन सा दोष केबलों में क्या है, कौन निम्नलिखित में से कौन सा दोष केबलों में होने वाली अत्यधिक संभावना है? तो दोष मतलब देखो आपने क्रॉस एंड शॉर्ट सर्किट दोष आप लोगों ने सुना होगा, केबलों में ये दोष अत्यधिक देखने को मिलता है। ओपन सर्किट दोष भी आप लोगों को मिलता है। ओपन सर्किट का मतलब यह है, क्लोज सर्किट तो आप लोगों ने देख लिया कि जैसे ही एक लाइन दूसरी लाइन पे गिर जाती है तो वो आपस में शॉर्ट हो जाती है, उसे बोलते हैं शॉर्ट सर्किट, ठीक है। ओपन सर्किट का मतलब ये है कि लाइन जा रही है और बीच में से लाइन जो है टूट जाए या कुछ भी हो जाए तो ये भी देखने को मिलता है, तो ये हो गया ओपन सर्किट। अगला है केबल इंसुलेशन का टूटना, क्योंकि आप लोगों ने ये भी देखा होगा कि ऊपर से आवरण हट जाता है केबल्स के ऊपर से, ठीक है, तो इस वजह से भी जो है ये, ये दोष देखने को मिलता है किसमें, केबलों में, ठीक है, केबलों में ये भी दोष देखने को मिलता है। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो ये सभी आप लोगों को इसमें जो अभी आप ऑप्शन दे रखे हैं ये सभी सही हैं, यानी कि ये सभी देखने को हमें मिलते हैं। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी। सेवन को इसकी मैं क्वेश्चन की बात कर लूँ तो इसमें दे रखा है कि एक केबल के लीड सीट का डैमेज का कारण क्या है। जो आपकी जो लीड होती है, केबल के लीड जो होती है, उसका डैमेज होने का कारण क्या है। तो डैमेज होने का कारण मैं एक्चुअली में बता दूँ, डैमेज होने का कारण आपको यहाँ पे बहुत सारे हैं।
बहुत सारे का मतलब देखिए ऐसे है कि एक तो कंपन के माध्यम से सीसा का क्रिस्टलीकरण, ठीक है, दूसरा है पृथ्वी में दबाने पर शीशे का रसायन रासायनिक क्रिया, और तीसरा यांत्रिक क्षति, और चौथा है वो सभी। तो सभी का मतलब यह है कि जब हम किसी केबल या जो आपकी केबल होती है तो उसमें एक्चुअली में होगा क्या, कंपन के कारण भी या, या मान लो वो टूट सकती है, ठीक है, और पृथ्वी में ज़्यादा दबाने से, उसमें दबाव पड़ने से जो उसका भी नुकसान होता है, और आपकी जो यांत्रिक क्षति है मैकेनिकल, यानी कि आप उसको ज़्यादा खींच रहे हैं, खींच कर आपको केबल को ले जा रहे हैं, तो एक्चुअली में वो तब भी टूट सकती है। तो इसका ये मुख्य कारण क्या है, सभी, ठीक है। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बात करें तो आवासीय उपभोक्ता के उपभोक्ताओं को सिंगल फेज सप्लाई का वोल्टेज क्या है। आपको जो सिंगल वोल्ट सप्लाई जो आपको दी जाती है वो कितनी होती है, एक सौ दस के बी, सॉरी एक सौ दस वोल्टेज, या आपको दो सौ दस वोल्टेज, या दो सौ तीस वोल्टेज, या चार सौ वोल्टेज। देखो चार सौ वोल्टेज की हम बात करें तो ये चार सौ वोल्ट नहीं होता, आपने गाना सुना होगा एक चार लगे चार सौ चालीस वोल्ट छूने से तेरे, यानी कि फेस टू फेस जब होते हैं तो वो लग वो होता है चार सौ चालीस वोल्ट। एक्चुअली में ये तो टू फेस हो गया ना, तो हमें पूछ क्या रहा है, हमें पूछ रहा है सिंगल फेज ओनली। तो सिंगल फेज के लिए हमारा जो राइट आंसर होगा वो दो सौ तीस वोल्टेज होगा। कितना होगा, दो सौ तीस वोल्टेज। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो सौ तीस वोल्टेज, ठीक है। ये क्या है, ये सिंगल फेज सप्लाई का वोल्टेज मान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में अधिकांश उच्च क्या है, भारत में अधिकांश उच्च वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइनों को निम्नलिखित में से कौन सी किस प्रकार से लेके जाया जाता है। यानी कि जो हमारे घर, हमारे आसपास आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारे यहाँ से ट्रांसमिशन जो लाइन जाती हैं वो ट्रांसमिशन लाइन कैसे जाती हैं, अंडरग्राउंड जाती हैं या आपके ओवरहेड जाती हैं। अंडरग्राउंड का मतलब यह है कि ज़मीन के अंदर से, और ओवरहेड का मतलब यह है कि ज़मीन के ऊपर से, यानी कि पृथ्वी के तल से ऊपर से। तो आप लोगों ने देखा होगा आपके यहाँ पे गांव में खेतों के पीछे से जो लाइन जाती है वो कैसी होती है, अंडरग्राउंड तो नहीं होती, वो कैसी होती है, ओवरहेड। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ओवरहेड। अंडरग्राउंड तो मैंने बता दिया, अंडरग्राउंड जो लाइन जाती है वो आपकी किस प्रकार से जाती है, केबल्स के द्वारा आपके ले जाते हैं इंसुलेशन करके केबलों पे, बिना इंसुलेशन के वो जा नहीं सकती, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ओवरहेड। अगले मैं क्वेश्चन की बात करूँ तो निम्नलिखित में से कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आवासीय क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन तो आप लोगों ने देखा होगा जो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आप लोगों ने देखा होगा, ट्रांसफार्मर आप लोगों ने देखा होगा, तो ट्रांसफार्मर में चार टर्मिनल निकले होते हैं। कितने टर्मिनल, चार। तो जिसमें क्या होते हैं, थ्री तो फेज होते हैं, क्या होते हैं फेज, और एक क्या होता है अर्थ। तो हमारे क्या होगा इसमें, जो ट्रांस डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहा है ना, डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब जो है जब वितरण होता है, ट्रांसफार्मर से जब वितरण होता है उस, उस कंडीशन की बात कर रहा है। तो सिंगल फेज तो जाता नहीं है वहाँ से, ठीक है। तीन फेज एक तार, क्या है, तीन फेज तीन तार, सॉरी तीन फेज तीन तार है, और अगला है तीन फेज चार तार। तो ये तो बिल्कुल राइट आंसर है, तीन फेज चार तार, तीन फेज क्या है, तीन फेज चार तार, तीन फेज तो हो गए आपके, और चार तार जाते हैं। चार तार मतलब जिसमें थ्री फेज होते हैं मैंने बताया, और एक वायर किसका होता है, एक वायर होता है आपका अर्थ का, तो चार वायर हो गए और थ्री फेज हो गए, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है।
तो अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बात करें तो आज के ये क्वेश्चन टोटल आपके बीस ट्वेंटी क्वेश्चन करा दिए हैं मैंने। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन समझ में ना आए तो आप हमें कमेंट में कर सकते हैं और आप उसका हमसे सॉल्यूशन भी मांग सकते हैं। तो वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही वीडियो आप लोगों को लगातार डेली मिलती रहेंगी और आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों हमें सपोर्ट करें, अच्छी अच्छी कमेंट करें, जिससे हम आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहें, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही हमें और हम अगर आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे तो आप निश्चित ही आप अपने ऑनलाइन एग्ज़ाम में पास होकर ही दिखाएंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है आपके दो एग्ज़ाम होने वाले हैं और दो एग्ज़ाम में किस प्रकार का क्या चीज़ पूछी जाएगी किसी को नहीं पता। तो आपके ये क्वेश्चंस हैं, शायद आपके इन क्वेश्चन में से आपके क्वेश्चन फंस जाएँ, तो इसलिए वीडियो को शेयर करें और आप भी इस वीडियो को ज़रूर देखें, जिससे कि आप लोगों के बारे में इसके बारे में जानकारी हो सके। और डीपली अगर जानकारी लेना चाहते हैं तो आप अभी क्लास तो अभी नहीं ले सकते, क्योंकि क्लासेस अभी चलाना पॉसिबल नहीं, किसी ने भी अभी क्लासेस नहीं चलाई हैं। तो आप वीडियो को इन्हीं वीडियो से आप अपना तैयारी करें। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।